Hello students, welcome to miond nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग अपना फार्मेसी लॉ एंड एथिक्स का चैप्टर नंबर थर्ड का लेक्चर नंबर फाइव, ठीक है ना। सेकंड लास्ट लेक्चर है, इसके बाद एक लेक्चर और होगा जिसके अंदर हम समझेंगे administration of the act and rule. इस एक्ट एंड रूल के अंतर्गत जो एडमिनिस्ट्रेशन है ना, जो एजेंसियां हैं, जो ऑफिसेस हैं, या फिर हम यूं कह रहे हैं जो लोग काम करते हैं, ठीक है, उनके बारे में यहाँ पूरा पढ़ने वाले हैं हम लोग। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग यहां पर। ओके, तो क्या कह रहा है, फॉर इफेक्टिव या एफिशिएंट, फॉर एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन है ना, जिससे कि ओके ये कुछ पेज गड़बड़ कर रहा है, ओके ठीक है। तो क्या कह रहा है, for efficient administration of the act and rule, ठीक है, एक्ट एंड रूल के एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन के लिए द फॉलोइंग एजेंसीज, एजेंसीज कह लो या ऐसे कह लो जो कुछ ऑफिस बनाई गई हैं, ठीक है, कुछ संस्थाएं बनाई गई हैं जो इस एक्ट और रूल को ये देखेंगे कि प्रॉपर चल रहे हैं या नहीं चल रहे हैं, कोई खामियां तो नहीं है, कुछ नई चीज लाने की लागू जरूरत करने, लागू करने की जरूरत तो नहीं है, ये तमाम चीजें। तो इसके अंदर तीन आती हैं, एक होती है एडवाइजरी जो एडवाइस देगी, ठीक है ना, एक होती है एनालिटिकल जांच पड़ताल करने वाली, और एक होती है एग्जीक्यूटिव जो वर्क करती है, ठीक है, ग्राउंड लेवल पर। तो drug technical advisory board होता है, dtab, drug consultative committee होती है, इसमें कुछ मेंबर्स होते हैं, उनके बारे में समझेंगे हम लोग। एनालिटिकल मतलब कुछ हमारे क्या कहते हैं लेबोरेटरीज हैं, जैसे कि central druglaboratory है, ड्रग कंट्रोल लेबोरेटरीज इन स्टेट्स होती है, और गवर्नमेंट एनालिसिस होती है, एनालिसिस, ठीक है। देन अगर हम बात करें तो एग्जीक्यूटिव जिसमें licensing authority, शॉर्ट में हम इसको एलएबी कहते हैं, ठीक है, शॉर्ट में हम इसको एलएबी कहते हैं। controlling authorities, ठीक है, सीए भी बोल देते हैं कई बार, drug inspector di बोल देते हैं, और कस्टमर कलेक्टर्स, ठीक है, तमाम चीजें आती हैं जो अपने मतलब की हैं, हम उनको यहाँ पर डिटेल में देखेंगे, बाकी चीजों को हम लोग यहाँ पर नहीं देखेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम लोग अपनी drug technical advisory board, ठीक है ना। तो क्या कह रहा है, drug technical advisory board constituted by, कौन इसे बनाता है, central government to advise the central and state. किसके द्वारा बनाई गई है ये? सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बनाई गई है, जिससे कि ये एडवाइस कर सके, सलाह मशवरा दे सके, किसको? सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट को। किसके ऊपर सलाह मशवरा देना है इस, इस वाली उसको टीम को, बोर्ड को, on technical matters arising out of administration of the act. Act को लागू करते हुए या संचालित करते हुए जो टेक्निकल मैटर आगे फंस जाते हैं उनके ऊपर सलाह मशवरा करने के लिए ये बोर्ड बना हुआ है। इसके अंदर it consist of 18 member, 18 member होते हैं, of whom 8 are ex officio, जिसमें से 8 एक्स ऑफिशियो होते हैं जो एक्स सर्विसमैन हो जाते हैं, 5 नॉमिनेटेड होते हैं, पाँच कैसे हैं? नॉमिनेटेड हैं, ठीक है, and five are elected member. तो बारी बारी से समझते हैं हम लोग एक्स ऑफिशियो मेंबर कौन कौन से हैं। Director general of health service, chairman of the board जो होता है वो होता है इसके अंदर। ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया ये होगा। डायरेक्टर होता है centraldruglaboratory कलकत्ता का, जो कलकत्ता में जो centraldruglaboratory है उसका डायरेक्टर होता है, ठीक है। सेंट्रल रिसर्च इंस्टीट्यूट कसौली में जो उसका डायरेक्टर होगा। इंडियन वेटनरी रिसर्च, वेटनरी मतलब समझते हो जानवरों की दवाइयां होती हैं, रिसर्च इंस्टीट्यूट इज्जत नगर उसका डायरेक्टर होता है। फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया का प्रेसिडेंट होता है। मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया का प्रेसिडेंट होता है। Central drug research institute Lucknow का डायरेक्टर होता है। ये आठ मेंबर जो रिटायर हो चुके हैं उनको इसके अंदर लिया जाता है, ठीक है। जाहिर सी बात है इनके पास नॉलेज अथा होता है, इनके पास बहुत ज्यादा नॉलेज होती है, तो इसीलिए उनको लिया जाता है। नॉमिनेटेड मेंबर कौन से होते हैं जिनको नॉमिनेशन करके लाया जाता है? Two person nominated by central government from amongst person who are in charge of drug controller in state. दो पर्सन नॉमिनेट करके लाए जाते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो कि इंचार्ज होते हैं ड्रग कंट्रोल, स्टेट के अंदर ड्रग कंट्रोल को ड्रग कंट्रोल के इंचार्ज होते हैं। One person from pharmaceutical industry nominated by the central government, एक पर्सन फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री से लिया जाता है जो नॉमिनेट किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। Two government analytics nominated by central government. यहां पे हर कोई एक चीज ध्यान रखो, हर किसी को नॉमिनेट कौन कर रही है? सेंट्रल गवर्नमेंट कर रही है, ठीक है। दो government analyst होते हैं। अब इलेक्टेड मेंबर की अगर हम बात करें जिनको इलेक्शन करके लाया जाता है, है ना, पोलिंग होती है, तो अ टीचर, एक टीचर होता है इन फार्मेसी और फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री और pharmacognosy on staff of the Indian university, है ना, जो अपनी गवर्नमेंट इंडियन यूनिवर्सिटी है उनमें एक टीचर होना चाहिए जो कि किसका होना चाहिए, फार्मेसी, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री या फार्माकोग्नोसी का, ठीक है, यूनिवर्सिटी का टीचर हो, एफिलिएटेड कॉलेज का टीचर हो, या elected by executive committee of pharmacy council of India, या इसके द्वारा इलेक्ट किया गया हो executive committee of pharmacy council of India के द्वारा। दूसरा एक टीचर ये हो गया। एक टीचर होगा जो मेडिसिन का या थेरेपेटिक्स का, ठीक है, वो भी अगेन किसमें होना चाहिए, यूनिवर्सिटी या किसी एफिलिएटेड कॉलेज में, या इलेक्टेड, अ, चुना जाएगा एग्जीक्यूटिव कमेटी ऑफ पीसीआई। बात समझ में आ रही है? दो टीचर हो गए अलग-अलग फील्ड के। इसके अलावा one pharmacologist elected by the governing, uh, governing body of the Indian council of medical research ICMR. एक मेंबर कहां से होता है? वन फार्माकोलॉजिस्ट, ये फार्माकोलॉजिस्ट है, elected by the governing body of the Indian council of medical research ICMR से होता है ये, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम देखें तो नेक्स्ट है हमारे पास one person elected by council of central medical education. एक इंसान कहां से आता है? जो सेंट्रल मेडिकल एजुकेशन से होता है, ठीक है, इलेक्टेड बाय काउंसिल, इसके द्वारा चुना जाता है। One person elected by council of Indian pharmaceutical association IPA के द्वारा चुना जाता है। तो इस तरीके से पांच पांच आठ, टोटल अठारह मेंबर हो गए। क्लियर है बातें?
अब क्या कह रहा है, the nominated and the elected member hold the office, ये ऑफिस में रहते हैं फॉर थ्री ईयर, तीन साल का इनका कार्यकाल होता है, but are eligible for renomination and re election, ये द्वारा रीनॉमिनेशन के लिए और री इलेक्शन के लिए एलिजिबल होते हैं, द्वारा आ सकते हैं। The central government appoints a secretary and provides the clerical and other staff to the board, ठीक है ना, सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है secretary and provide the clerical and other staff, जो क्लरिकल वर्क है, जो दूसरा स्टाफ है, उसको कौन प्रोवाइड करवा रहा है, सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोवाइड करवा रही है, ठीक है। The board may appoint sub committees, board जो है सब कमिटीज अपने अंडर कुछ कमेटियों को अपॉइंट कर सकती है, and may appoint person who are not board member, और कुछ ऐसे लोगों को अपॉइंट कर सकती है जो, जो बोर्ड मेंबर नहीं है, आइदर टेम्परेरीली और for some period not exceeding three year, ठीक है। कुछ और मेंबर्स को ये लोग अपॉइंट कर सकते हैं। फिलहाल ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं था, बोर्ड मेंबर जो ऊपर वाले थे ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट थे, इलेक्टेड मेंबर, नॉमिनेटेड मेंबर और एक्स ऑफिशियो मेंबर। बात समझ में आ रही है, क्लियर है बातें? आगे आते हैं। अब क्या कह रहा है, पहला पार्ट खत्म हुआ, जो हमारा बोर्ड था ड्रग टेक्निकल एडवाइजरी वाला बोर्ड था dtab, वो खत्म हो गया। Now central drug laboratory CDL, ठीक है ना, इसके बारे में बातें कर लें। तो क्या कह रहा है, CDL सेंटर में कर लेते हैं, ठीक है। नाउ जो CDL है provides for the establishment of central drug laboratory under the control of director appointed by the central government, ठीक है ना। क्या कह रहा है, provide for the establishment of central drugs laboratory. जो ये सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरी है इसका एस्टेब्लिश ये क्यों आया है, ये प्रोवाइड करवाता है establishment of central drug laboratory under the control, जो किसके कंट्रोल में होते हैं, director appointed by central government, ठीक है ना। इसी के अंतर्गत जो सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरीज है वो स्थापित की जाती हैं। The laboratory established in Calcutta has been entrusted with, entrusted का मतलब क्या होता है, सौंपना, कोई चीज देना। क्या सौंपा गया इसको, ठीक है, बार बार नहीं बोलूँगा, इंटरेस्टेड बोलूँगा बार बार। The laboratory established in Calcutta has been entrusted, इसको सौंपा गया है विद द फॉलोइंग फंक्शन। क्या फंक्शन सौंपे गए हैं, टू एनालाइज और टेस्ट सैंपल्स ऑफ ड्रग और कॉस्मेटिक सेंड टू it. Analyse करना, टेस्ट करना सैंपल्स ऑफ ड्रग को या कॉस्मेटिक के सैंपल को जो इसको भेजे गए हैं बाय द कॉस्मेटिक कलेक्टर और कोर्ट्स, है ना। कई बार कुछ मामले हो जाते हैं जो कोर्ट के द्वारा चेक के लिए भेजते हैं कि भाई इसका जाँच कराओ, ठीक है ना, या जो कॉस्मेटिक कलेक्टर जो di वगैरह होते हैं अपने, उनके द्वारा भेजे जाते हैं, उनको एनालाइज करना और चेक करना। दूसरा क्या है, to carry out the such other duties entrusted to it, कुछ और ड्यूटी हैं जो इसको सौंपी गई हैं बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट और with its permission by state government after consultation with the dtab। कुछ और भी ड्यूटी हैं इसके अलावा जो इनको सौंपी गई हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है, और ये करती है dtab से कंसल्टेशन के बाद, ठीक है। तो मेन काम इसका ये याद रखेंगे। क्लियर है बातें?
चले आगे, अब क्या कह रहा है ये नेक्स्ट जो आ रहा है ये, the Central Research Institute Kasauli carry out a function in respect of sera. अच्छा ये देखो हर किसी का अलग अलग वर्क है। यहां पर देखो क्या है, हम्म, ध्यान करेंगे, आ, कलकत्ता, कलकत्ता वाले का काम क्या है, टेस्टिंग करना, ठीक है ना, जो कॉस्मेटिक या जो भी है, यहाँ पे एक खास चीज क्या आ गया, कॉस्मेटिक आ गया, क्या आ गया, ड्रग और कॉस्मेटिक आ गया। अब जो सेंट्रल रिसर्च इंस्टीट्यूट कसौली है, क्या है, कसौली, ये क्या काम करती है, sera, solutions of serum, proteins for injection, vaccine, toxin, antigen, antitoxin, sterilize surgical ligature, sutures and bacteriophage, ठीक है ना, ये इनको लेकर के काम करती है, ठीक है, इनको लेकर के इनका फंक्शन है। वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट मतलब इनको लेकर के एक तरह से कह लो इनके टेस्टिंग वगैरह जो भी कुछ बातें हैं वो काम करती है यहाँ पर। वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट इज्जत नगर, जो इज्जत नगर में है, and Mukteshwar carry out functions in respect of antisera, उसका काम किसको लेकर के, antisera, vaccine, toxoid, diagnostic antigens जो होते हैं, है ना, जो डायग्नोज करने के लिए काम आते हैं, for all for veterinary use. यहां जितनी भी चीजें हमने बोली हैं, एंटीसेरा, वैक्सीन, ये सब वेटनरी यूज वाली जो है वो इज्जत नगर और मुक्तेश्वर वाली लेबोरेटरी में काम किया जाता है। बात समझ में आ रही है। सैंपल्स ऑफ कॉन्डोम्स, जो कॉन्डोम के sample are sent to central pharmacopoeial laboratory Ghaziabad में भेजे जाते हैं। अगर लगता है कि हाँ भाई ये जो कॉन्डोम के सैंपल है ये अकॉर्डिंगली नहीं है तो उसको सैंपल भेज दिया जाएगा। Samples of oral poliomyelitis vaccine, है ना, जो पोलियो की वैक्सीन होती हैं, are sent to Pasteur Institute of India, ठीक है, इंडिया के पास्चर इंस्टीट्यूट में भेजी जाती हैं। Central government has additional laboratories as references centres on AIDS, AIDS को लेकर के उसके पास कुछ एडिशनल लेबोरेटरीज भी हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। Functions in respect to all homeopathic medicines are carried out at homeopathic pharmacopoeial laboratory Ghaziabad में जो है वहां पे उसको लेकर के सारे फंक्शन किए जाएंगे, कोई टेस्टिंग वगैरह जो भी कुछ है, ठीक है। Sample set sent by court, क्या बोल रहा है, sample sent by court, sample sent by court for analysis और test to central drug laboratory should be sent by registered post. अब ये बता रहा है कौन कौन सी लेबोरेटरी जो स्टैब्लिश है वो क्या क्या काम करती है, वो हो गया ऊपर। अब थोड़ा सा प्रोसेस की बात करें। Sample sent by court, court भेजता है किसको, centraldruglaboratory को, should be sent by registered post, हाथ से लेके नहीं जाओगे, रजिस्टर्ड पोस्ट होती है उसकी, ठीक है। In a sealed packet, packet seal कर दिया जाएगा, इनक्लोज टुगेदर विद मेमोरेंडम, एक ज्ञापन होता है उसमें, मेमोरेंडम होता है ज्ञापन, एक तरह का पर्चा रहता है, लगा रहता है, सारी बातें लिखी रहती हैं। एक मेमोरेंडम रहेगा, पर्चा रहेगा, ज्ञापन बोलते हैं हिंदी में, in the prescribed form, prescribe उसमें लिखा रहेगा कहां से आया है, क्या है, क्या मैटर है, सारी बातें लिखी रहती हैं। इन एन आउटर कवर, ऊपर की जो कवरिंग होती है लिफाफे की, उसके ऊपर मेमोरेंडम चिपका देते हैं। एड्रेस लिखा रहेगा टू द डायरेक्टर के लिए, The package as well as outer cover must be marked with the distinguishing number. उसके ऊपर एक खास नंबर होना चाहिए, उस नंबर से पहचान होती है कि अच्छा हाँ ये नंबर यहाँ से गया, इस नंबर की ये सब बातें हैं इसके अंदर। A copy of memorandum and specimen impression of the seal should be sent separately to the director by the registered post. Director को एक अलग से मेमोरेंडम की कॉपी और स्पेसिमेन जो है वो भेजा जाता है, ठीक है ना, सील का। क्लियर है? Okay. On receipt of package, जब ये पैकेज वहां पर रिसीव किया जाएगा, it should be open by an officer, एक ऑफिसर के द्वारा ओपन किया जाएगा जो कि ऑथराइज होता है, जिसको पर, आ, परमिशन होती है इन दिस बिहाफ की हाँ इस यही लोग ओपन कर सकते हैं, बाय द डायरेक्टर, जो डायरेक्टर के द्वारा, वहां का जो डायरेक्टर होता है उसके द्वारा अपॉइंट किया हुआ होता है। Who should record the condition of the seal, जो सील लग के आई है उसको पहले रिकॉर्ड कर लेगा, जिससे कि सबूत रहता है कि हाँ भाई देखो सील ऐसी आई थी, टूटी फूटी होगी तो रास्ते में टूटी फूटी हमने नहीं तोड़ी, ठीक है। Who should record the condition of the seal on the packet. Result of the test must be send to the sender certificates, जो रिजल्ट आ जाएगा टेस्ट का वो भेजा जाएगा send to the sender. Certificate issue must be signed by, जो सर्टिफिकेट होगा उसके बाद साइन कौन करता है, डायरेक्टर और एनी अदर ऑफिसर ऑथराइज, जहां पे जो ऑथराइज है वो साइन कर देगा, भाई पूरा रिजल्ट आ गया, साइन करके भेज दिया, भेज दिया जाता है, ठीक है, by the central government in this behalf by notification in the official gazette. मतलब देखो यहाँ पर बातें हैं ये, अब ये लास्ट में क्या आ गया, कुछ नहीं है, वो क्या कह रहा है समझो। रिजल्ट ऑफ द टेस्ट, जो रिजल्ट होगा टेस्ट का, must be sent to the sender, जो जिसने भेजा उसको रिजल्ट भेजा जाएगा। सेंडर सर्टिफिकेट इश्यूड, कॉमा मार देते हैं, सर्टिफिकेट इश्यूड जो इश्यू किया है मस्ट बी साइंड, वो साइन किया जाता है डायरेक्टर के द्वारा या एनी अदर ऑफिसर या किसी और ऑफिसर के द्वारा जो ऑथराइज है बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ऑथराइज है इन दिस बिहाफ, ये काम करने के लिए by notification in official gazette, जिसका कि नोटिफिकेशन ऑफिशियल गैजेट में आया था, भैया ये अपॉइंटेड है यहां पर, यही करेगा जो कुछ करेगा। <laughs> बात समझ में आ रहा है? तो ये पूरा कानूनी भाषा है। कॉपी पेन लेके बैठो ना, कॉपी पेन लेकर के फिर बता रहा हूं मैं, कॉपी पेन लेकर के बैठना, पूरी चीजें जो हैं, जो लैंग्वेज है वो एकदम एग्जैक्ट वैसी नहीं आएंगी क्योंकि कानूनी भाषा है, पूरी लिखनी पड़ती है हमको समझाने के लिए, ठीक है ना। यहाँ पे सिंपल ये लोग लिख सकते थे कि पैकेज आया जाएगा, उसकी सील चेक की जाएगी, रिकॉर्ड कर लिया जाएगा, फिर जो रिजल्ट आएगा उसको वापस भेज दिया जाएगा साइन करके, इतनी बातें लिख सकते थे। लेकिन कौन भेजेगा, किसको भेजेगा, जो भेजेगा वो उसको कौन अपॉइंट करता है, सारी बातें यहां मेंशन है, ठीक है। चलें आगे, ओके। अब थर्ड पॉइंट आता है अपने पास, drug consultative committee, DCC। इसमें ज्यादा कुछ खास नहीं है, तो क्या बोल रहा है, DCC is Constituted by central government, किसके द्वारा बनाई जाती है? सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। इन ऑर्डर टू सिक्योर, इसका मेन काम क्या है? Secure uniformity in the act throughout the India. इसका मेन काम क्या है? ये चेक करता है क्या ये एक्ट पूरी इंडिया में यूनिफॉर्मली एक समान अप्लाई हो रही है या नहीं हो रही है। It is an advisory committee, एक एडवाइजरी कमेटी होती है for the central and state government and the dtab, ठीक है ना। For the central government, state government और dtab के लिए भी ये एक एडवाइजरी कमेटी होती है। It consist of two representative nominated by the central government, दो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं जिसको कौन नॉमिनेट करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट नॉमिनेट करती है। And one nominee of each of the state government, और एक नॉमिनी हर एक स्टेट गवर्नमेंट से होता है। द कमिटी मीट व्हेन, ये कमिटी मिलती है व्हेन रिक्वायर्ड, जब जरूरत होती है, बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट, है ना, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, and is empowered to regulate its own procedure, और इसके पास पावर है, एम्पावर्ड है, इसको पावर दी गई है कि अपनी प्रोसीजर को रेगुलेट कर सकता है, ठीक है, जो खुद संचालित होती है उसको क्या कर सकता है? रेगुलेट कर सकता है ये। थर्ड खत्म। नाउ फोर्थ, government analyst. कौन होते हैं government analyst? भाई सिंपल सी बात है, जैसे कि पैथोलॉजिस्ट होते हैं वैसे ही government analyst होते हैं, जिनको गवर्नमेंट के द्वारा क्या किया जाता है? अपॉइंट किया जाता है। बस इतनी सी बात है, बात बाकी सारी बातें कॉमन है, देखो अब समझ में आ जाएंगी। State government by notification in the official gazette. देखो लैंग्वेज देखो, है ना, कानूनी भाषा है, सिंपल बोल सकते थे कि स्टेट गवर्नमेंट अपॉइंट करता है एक इंसान को जिसके पास क्वालिफिकेशन होती है ताकि वो गवर्नमेंट की लैब में आकर के एज ए एनालिस्ट वर्क कर सके। होगी सिंपल भाषा, बट लैंग्वेज देखो क्या है। State government by notification in the official gazette, official gazette में नोटिफिकेशन आता है और अपॉइंट करता है एक पर्सन को जिसके पास सफिशिएंट क्वालिफिकेशन होती है, पर्याप्त क्वालिफिकेशन है कि जो बी फार्मा d pharma जो भी मांगा गया है, to be a government analyst for such areas in state. Such areas मतलब जो जिस एरिया में काम करना चाहते हैं, जैसे कि ड्रग वाला अपना है, and in respect of such drugs and classes. भाई ऐसा है ना, टेस्टिंग ड्रग्स बहुत सारे हैं, कॉस्मेटिक का अलग है, एक्स कैटेगरी अलग है, सी कैटेगरी अलग है, तो जिस कैटेगरी और क्लास में एनालिस्ट चाहिए हमको कि हाँ, उसके लिए यहाँ पर इसको अपॉइंट किया जाता है, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट में also similarly appoint government analyst, इसी तरीके से सेंट्रल गवर्नमेंट भी एक, अ, एनालिस्ट अपॉइंट करती है in respect of such drugs और क्लासेस ऑफ ड्रग और कॉस्मेटिक एज स्पेसिफाइड। जैसा कि कहा गया है, कहा गया मतलब लिखा गया है कि हमें इस ड्रग के लिए चाहिए तो इस ड्रग के लिए एक एनालिसिस अपॉइंट कर लेगा, इस ड्रग की एनालिसिस के लिए चाहिए तो इस ड्रग की एनालिसिस के लिए एक अपॉइंट कर लेगा, एज सच, है ना। आगे आते हैं। No person having any interest in the import, no person having any interest in the import, manufacture or sale of drugs or cosmetic or is directly or indirectly engaged in any trade or business <coughs> connected with manufacture of drug can be appointed as government analyst.
क्या जरूरत थी बोलने की, भाई एक काम कर तो रहा है, जब वो करेगा तो काम क्यों करेगा, लेकिन स्पष्ट कर दे रहा है। कोई भी इंसान हैविंग एनी इंटरेस्ट, जिसका इंटरेस्ट है या जो इंपोर्ट का काम कर रहा है, हम यूँ कह लें, कोई इंसान जो इंपोर्ट का काम करता है, मैन्युफैक्चर का काम करता है, सेल का काम करता है, कॉस्मेटिक में है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली इंगेज है, ट्रेड बिजनेस में, बेचने खरीदने में, खरीद फरोख्त में, कनेक्टेड विद मैन्युफैक्चर ड्रग के साथ है, उस drugs can be appointed, connected, can be, no person can be appointed as, अब देखो बात समझो, लाइन इतनी है, no person can be appointed as government analyst, कोई भी इंसान government analyst नहीं हो सकता है जो है ना इंटरेस्ट रखता है या इन्वॉल्व है इंपोर्ट में, मैन्युफैक्चर में, सेल ऑफ ड्रग में, इन सब चीजों में। बात समझ में आ गई, क्लियर है, ठीक है। आगे आते हैं क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन हम सबको पता है, आ ग्रेजुएट इन मेडिसिन, इसको किसमें ग्रेजुएट होना है, बड़ा सिंपल है, ग्रेजुएट होना चाहिए मेडिसिन में, साइंस में या फार्मेसी में या फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में, बाय किसी अच्छी रिकॉग्नाइज, जो रिकॉग्नाइज होती है मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से, और पाँच साल का पोस्ट ग्रेजुएट एक्सपीरियंस होना चाहिए इन टेस्टिंग ऑफ ड्रग्स, ठीक है, पाँच साल का एक्सपीरियंस मांग रहा है टेस्टिंग ऑफ ड्रग्स में, in laboratory under the control of, अच्छा पाँच साल का एक्सपीरियंस जो होगा किसी लेबोरेटरी में, किसके अंडर में होगा, एक government analyst के अंडर में होना चाहिए या हेड ऑफ अप्रूव्ड इंस्टीट्यूशन और टेस्टिंग लेबोरेटरी, ठीक है ना। तो ये बात होगी कि वो एक मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होना चाहिए और पाँच साल का उसे टेस्टिंग का अनुभव होना चाहिए, जो उसने अनुभव लिया होगा किसी लेबोरेटरी, लेबोरेटरी में, ठीक है, under the control of government analyst, किसी government analyst के कंट्रोल में, या हेड ऑफ अप्रूव्ड इंस्टीट्यूशन, जो उस इंस्टीट्यूशन का हेड होता है उसके अंडर में उसने काम किया हो। ओके, इसके अलावा अच्छा देखो अभी क्या है ग्रेजुएट, जैसे ही बोला पोस्ट ग्रेजुएट, डिग्री बढ़ गई, ठीक है, एक्सपीरियंस घटा दिया, समझना बात को। अब post graduate in medicine, science, pharmacy, pharmaceutical chemistry, है ना, इसमें से किसी में भी पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी, मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से, with at least three year of experience. जब ग्रेजुएट था तो पाँच साल का मांगा, पोस्ट ग्रेजुएट है तो तीन साल का मांगा। In the testing of drug, है ना, तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए ड्रग टेस्टिंग में। अगेन वही है, किसके अंडर में, government analyst के अंडर में या किसी जो इंस्टीट्यूट होता है उसके हेड के अंडर में। क्लियर है, बात समझ में आ गई। आगे आते हैं, ठीक है। तो government analyst की बात चल रही है, क्या जिम्मेदारियाँ हैं, क्या ड्यूटी होती है government analyst की, हम सबको पता है। टेस्टिंग भैया एनालाइज करेगा, क्या करेगा, या तो वो एनालाइज करेगा या वो टेस्ट करेगा सैंपल को। एनालाइज और test samples of drug cosmetic sent to him by inspector, है ना, जो ड्रग और कॉस्मेटिक किसी इंस्पेक्टर मतलब drug inspector के द्वारा भेजे गए हैं या, आ, और other person under the act, जो अंडर एक्ट में आते हैं, जो लोग भेज सकते हैं ड्रग की टेस्टिंग के लिए, या तो उनके द्वारा भेजा गया हो, ठीक है। एंड टू फर्निश रिपोर्ट, और रिपोर्ट को फर्निश करेगा, देगा रिजल्ट ऑफ टेस्ट और एनालिसिस, है ना, उस रिपोर्ट को वापस फर्निश करेगा, भेज देगा।
Forward to government from time to time reports giving the result of analysis work and research with a view to their publication at the discretion of the government. ठीक है, ड्यूटीज क्या है? Forward to government from time to time. ये तो हो गया कोई सैंपल भेजा है, उसके अलावा अपना कुछ और रिसर्च वगैरह भी है तो उसको फॉरवर्ड करेगा गवर्नमेंट को टाइम टू टाइम में, रिपोर्ट कर देगा giving the result of analysis work. जो वहां पे एनालिसिस का काम चल रहा है रिसर्च वगैरह का, उसको टाइम टू टाइम उसे गवर्नमेंट को फॉरवर्ड करता रहेगा, है ना, जो भी रिसर्च चल रही है, with a view to their publication at the discretion of government. ठीक है ना, ताकि वो उसको पब्लिश कर सके at the discretion of government का डिस्क्रिशन, पावर गवर्नमेंट की है, गवर्नमेंट कहेगी यहाँ पब्लिश करो तो पब्लिश किया जाएगा। क्लियर है? ये हो गया चेकिंग, टेस्टिंग करना, कोई सैंपल आया टेस्ट ले कर दिया, ये हो गया जो रिसर्च वो लोग खुद कर रहे हैं उसकी बातें। क्लियर है? आगे आते हैं। प्रोसीजर क्या है, वही सेम आ गया। ऑन रिसीप्ट ऑफ पैकेज, वहां से पैकेज आया है, जब पैकेज रिसीव करेंगे सैंपल का from an inspector, the government analyst should compare the seal on the package with the specimen seal. जो स्पेसिमेन सील होती है कि सील ऐसी होनी चाहिए, उसी से मैच करेगा, अच्छा गवर्नमेंट की है, अच्छा इस टाइप की है, ऐसी है, okay. And note its condition, उसकी कंडीशन को नोट करेगा, टूटी फूटी तो नहीं है, कैसी तो नहीं है। On completion of test reports in triplicate together, है ना, उसकी तीन कॉपी बना लेगा विद फुल प्रोटोकॉल, पूरे प्रोटोकॉल को फॉलो करेगा टेस्ट के एनालिसिस का, should be send to the investigator और उसको वापस भेज देगा। Government analyst has to submit a report in form 1 and unless full protocol are supplied the report can not be regarded as the conclusive evidence. कह रहा है कि जो government analyst है वो सबमिट करता है रिपोर्ट को अपना फॉर्म 1 के अंदर, and unless full protocols are supplied, जब तक कि पूरे प्रोटोकॉल सप्लाई ना किए जाएं, the report can not be regarded as conclusive evidence. Report को जब तक कि पूरे प्रोटोकॉल ना फॉलो किए जाएं तब तक हम उसको एविडेंस नहीं मान सकते हैं, कंक्लूसिव एक निर्णायक एविडेंस, एक निर्णायक सबूत नहीं मान सकते उसको। ठीक है, तो प्रोसीजर का मतलब ये है, सिंपल सी बात है, इस बात को ये लाइन लिखोगे तब भी चल जाएगा। क्लियर है बातें? आगे आते हैं। नेक्स्ट है licensing authority. कौन होते हैं भैया लाइसेंस देने वाले? जो लाइसेंस देते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं? licensing authority बोल देते हैं। Any application for the grant और रिन्यूअल ऑफ लाइसेंस, कोई भी एप्लीकेशन आती है जहां ग्रांट, अ, लाइसेंस देना है या रिन्यू कराना है for the import, manufacture, sale, distribution etcetera, इन सब कामों के लिए, किस किस काम के लिए? इंपोर्ट करने के लिए, मैन्युफैक्चर करने के लिए, सेल करने के लिए, डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए। एनी ड्रग और कॉस्मेटिक, किसी भी ड्रग या cosmetic is to be made to the licensing authority. ठीक है ना, कोई भी काम करना है, मैन्युफैक्चर का है, इंपोर्ट का है, सेल का है, ये ठीक है ना, करने के लिए हमें लाइसेंस को क्या करना पड़ता है, लेने के लिए licensing authority के सामने एप्लीकेशन देनी पड़ती है। Drug controller in of India has been notified as central licence approving authority, ठीक है ना, जो ड्रग कंट्रोलर होता है इंडिया का has been notified as central licensing approval authority, वो सेंट्रल होता है, मेन हेड होता है, ठीक है। अब क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए एक licensing authority की, जो वहां पे काम करेंगे लोग। He should be graduate in pharmacy, pharmaceutical chemistry या medicine with specialisation in clinical pharmacology. उसका स्पेशलाइजेशन किसमें होना चाहिए, क्लिनिकल फार्माकोलॉजी में या माइक्रोबायोलॉजी में, फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से। दूसरा, he has experience in manufacture और टेस्टिंग ऑफ ड्रग, उसको अनुभव होना चाहिए मैन्युफैक्चरिंग में और टेस्टिंग ऑफ ड्रग में, और enforcement of the provisions of the act, और साथ साथ में इन्फोर्समेंट किस तरह से एक्ट के प्रोविजन प्रावधानों को लागू किया जाए, for minimum period of five year, पांच साल का उसका इनमें से किसी एक चीज में अनुभव होना चाहिए। क्लियर हो गया licensing authority. Now controlling authority, controlling authority CA, ठीक है। Drug inspectors appointed under the act, control जो कंट्रोल करेंगे, ठीक है ना, वो लाइसेंस देने का हो गया licensing authority, कंट्रोल जो कंट्रोल करते हैं, तो इसके अंतर्गत कौन आते हैं अपने, drug inspector. तो drug inspectors appointed under the act are under the control of control authority, controlling authority, ठीक है ना। ऊपर लाइसेंस, drug inspector लाइसेंस नहीं देता, ध्यान रखना, कभी तुम देखना drug inspector के साइन होते हैं उसके ऊपर, लेकिन एक और लोगों के साइन होते हैं, चेक करना कभी आपके जब लाइसेंस मिलेगा तुम लोगों को, ठीक है। Then आता है qualification, he should be graduate in pharmacy, ठीक है ना, वो फार्मेसी में ग्रेजुएट होना चाहिए फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री या मेडिसिन में, with specialisation in clinical pharmacology या माइक्रोबायोलॉजी में, फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से। He has experience, उसको एक्सपीरियंस होना चाहिए मैन्युफैक्चर में, टेस्टिंग ऑफ ड्रग में, ड्रग टेस्ट करने में, या enforcement of the provision of the act, किस तरह से एक्ट के प्रोविजन को इन्फोर्स किया जाए, लागू किया जाए, और मिनिमम पीरियड ऑफ फाइव ईयर, पांच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए इनमें से किसी एक चीज में। बात समझ में आ रही है, सब कानूनी चीजें हैं और कुछ नहीं। अब drug inspector की बातें जब स्टार्ट होंगी तो सब कुछ आसान सा लगेगा, ऐसा लगेगा सब कुछ पता पता सा है, है ना। जो लोग मेडिकल स्टोर वगैरह में या कहीं पे वर्किंग है उन लोगों को सब बातें काफी आसान लगने वाली हैं। चलो देखते हैं। Drug inspectors appointed by central या स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाता है, ठीक है। He should be a person without any financial interest, यह एक ऐसा इंसान है जिसका कोई फाइनेंशियल इंटरेस्ट नहीं है, मतलब उसको कोई लेना देना नहीं है इंपोर्ट मैन्युफैक्चर से या सेल ऑफ ड्रग और कॉस्मेटिक से, उसमें उसका कोई लेना देना नहीं होता है, ठीक है। They are deemed as public servant, ये पब्लिक है ना, सरकारी नौकर होते हैं, and are officially subordinate to the controlling authority, और सबऑर्डिनेट है controlling authority के अंडर में काम करेंगे ये, ठीक है। Now qualification, qualification तो वही ऊपर की जो थी वो यहां पे लगा सकते हैं हम लोग। क्या क्या क्वालिफिकेशन है, For appointment as DI person must have a degree in pharmacy, उसको पास डिग्री होनी चाहिए फार्मेसी की या फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री की, ठीक है, या medicine with specialisation in clinical pharmacology या माइक्रोबायोलॉजी फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से, फार्मेसी की या फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री की या मेडिसिन की या, आ, sorry medicine with specialisation in clinical pharmacology. तो इनमें से अगर अब तुम कहोगे सर सारी, सारी याद ना रहे, कोई बात नहीं, a person must have degree in pharmacy from a recognised university, इतना भी लिखोगे अगर क्वालिफिकेशन में तो काम चल जाएगा, ठीक है, जब लिखने की बारी आएगी। ठीक, आगे बात करें, for inspection of manufacture of substances in schedule C, अगर इंस्पेक्शन करना है उन सब्सटेंस का, उन ड्रग्स का जो शेड्यूल सी में आते हैं, तो di मस्ट हैव, ठीक है, di के पास कम से कम एटलीस्ट 18 मंथ एक्सपीरियंस होना चाहिए इन मैन्युफैक्चर में of at least one month, uh, one of the substance specified in schedule C, ठीक है, उसे 18 मंथ का एक्सपीरियंस होना चाहिए मैन्युफैक्चर में, और कम से कम उस मैन्युफैक्चरिंग में कोई एक सब्सटेंस ऐसा होना चाहिए जो शेड्यूल सी में आता है, plus at least 18 month experience होना चाहिए testing of one item in schedule C, साथ साथ में उसका क्या है 18 महीने का एक्सपीरियंस होना चाहिए कम से कम एक आइटम जो सी में आता है उसकी टेस्टिंग का। Gained experience of not less than NLT है, not less than 3 year in inspection of firms manufacturing any of the substance of schedule C during their tenure as service as DI, ठीक है ना, या उसको एक्सपीरियंस गेन करना है कम से कम 3 साल का as a, uh, in inspection of firm, जो फर्म होती हैं उनके इंस्पेक्शन का उसे 3 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए जो मैन्युफैक्चरिंग फर्म है, है ना। एंड और कौन सी फर्म होनी चाहिए जिनके अंदर शेड्यूल सी के अंतर्गत क्या है, दवाइयां बन रही हो। तो पहला क्या हो गया उसका मैन्युफैक्चर, दूसरा क्या हो गया टेस्टिंग, और तीसरा क्या आ गया इंस्पेक्शन। इनका क्या होना चाहिए, इसको अनुभव होना चाहिए। क्लियर है बातें? पावर ऑफ di, di की पावर की बात कर लें, ठीक है, ये तो पता होना चाहिए हम सबको। चलो देखते हैं power of DI. He can inspect, वो इंस्पेक्ट कर सकता है, जांच कर सकता है एनी प्रीमाइसेस, कोई भी जगह जहां पर where in any drug और cosmetic is being manufactured and the and the means employed for standardising and testing the drug और कॉस्मेटिक, ठीक है ना, जहां पे दवाइयां बन रही हैं या उनकी टेस्टिंग या स्टैंडर्डाइजेशन हो रहा है, ठीक है। एनी प्रीमाइसेस, एक कोई भी जगह है जहां एनी ड्रग और कॉस्मेटिक इज बीइंग सोल्ड, जो बेची जा रही हैं, स्टॉक की जा रही हैं, रखी जा रही हैं, ऑफर फॉर सेल या डिस्ट्रीब्यूटेड। सीधी सी बात है, जहां दवाइयां वहां इंस्पेक्शन कर सकता है। अब वो दवाइयों का पर्पस कुछ भी हो, मैन्युफैक्चरिंग का हो, सोल्ड का हो, स्टॉक का हो, चाहो तो इसको एक लाइन में कर सकते हो, ठीक है।
टेक सैंपल्स, ठीक है ना। अब क्या है, वो सैंपल भी ले सकता है, कहां कहां से ले सकता है, ड्रग और कॉस्मेटिक के कहां कहां से ले सकता है, ऊपर कहां कहां से वो क्या कर सकता था, इंस्पेक्ट, कहां कहां वो इंस्पेक्ट कर सकता था, पता है ना, जहां पे मैन्युफैक्चरिंग हो रही होगी, ठीक है ना, सेल हो सकती है, स्टॉक कर रहा होगा, हर जगह, वहीं से जहां जहां पर ऊपर वाली चीजें थी उन्हीं हर जगह से वो क्या ले सकता है, सैंपल ले सकता है। बात समझ में आ रही है, ठीक है। From any person he take sample, या एक तो जगह हो गई, या किसी भी इंसान से who is in the course of conveying, या कोई सामान ले जा रहा है सप्लाई के लिए, ठीक है, डिलीवरिंग और प्रिपेयरिंग टू डिलीवर, या डिलीवरी की तैयारी कर रहा है। अब ऐसा नहीं कि दुकान में आया एक सामान बाहर निकल रहा है, उसका मन करेगा तो उसको खोल के उसमें सैंपल ले लेगा, ठीक है ना, कि क्या लेके जा रहे हो, टू ए परचेजर और ए कंसाइनी, यानी कि वो सामान लेके जा रहा होगा तो भी उसमें से रास्ते में से रोक करके उससे वो सैंपल ले सकता है, ठीक है। At all reasonable time with necessary assistance, वो किसी भी समय ऊपर वाले काम कर सकता है विद नेसेसरी असिस्टेंस, अगर कोई उसे असिस्टेंस चाहिए होगी तो वो असिस्टेंस भी ले सकता है, है ना। कोई भी टाइम नहीं है, दिन रात किसी समय चाहेगा तो विद परमिशन वो ये काम कर सकता है, ठीक है। अब क्या कर रहा है, at all reasonable time with necessary assistance, इसके साथ किसी भी समय सर्च कर सकता है एनी पर्सन, किसी भी इंसान को, who he has reason to believe, जिसका वो समझ रहा है कि हाँ, मान रहा है कि कुछ सीक्रेटेड अबाउट, उसने सीक्रेट मतलब कुछ छुपा रखा है, about his person any drug cosmetic in respect of which an offence, ठीक है ना, कुछ ऐसी दवाइयां या कॉस्मेटिक छुपा रखी है जिसको, अ, रखना क्या है, ऑफेंस है, अपराध है, रिलेटिंग टू उसके मैन्युफैक्चर को लेकर के, सेल को लेकर के या डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर के अपराध है, ऐसी कोई चीज उसने छुपा रखी है तो ऐसे किसी भी इंसान को वो सर्च कर सकता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? तो ये लैंग्वेज है, देखो मैं फिर कह रहा हूं, इसलिए मैंने कहा कॉपी पेन लेके बैठना। क्या बोल रहा है, एट ऑल रीजनेबल टाइम, किसी भी जो रीजनेबल समय है, ठीक है ना, विद नेसेसरी असिस्टेंस। असिस्टेंस का मतलब क्या है, मान लो सपोज कोई फीमेल है तो एक फीमेल चाहिए होगी साथ में, ठीक है ना। सर्च करता है, किस कर सकता है किसी भी इंसान को who he has reason to believe, जिसको मानता है कि कुछ छुपा रखा है, ठीक है, कोई ड्रग, कोई कॉस्मेटिक, ठीक है, जिसके रिस्पेक्ट में अपराध है उसको रखना, उसको मैन्युफैक्चर करना, सेल करना, ठीक है ना, या उसको डिस्ट्रीब्यूट करना, या ऐसा कुछ करने के लिए वो जा रहा है, तो इस ऐसी स्थिति में वो क्या कर सकता है, उसको, अ, चेक कर सकता है, एंटर कर सकता है and search any place in which he has reason to believe, या किसी जगह पर, ये तो होगा किसी पर्सन के सर्च, या किसी जगह पर जा सकता है जहां वो मानता है कि आपराधिक गतिविधियां हो रही हैं ड्रग्स को लेकर के, कोई दवाइयां ऐसी बेची जा रही हैं, स्टॉक की जा रही हैं, ठीक है, जहां पर जो क्या है ऑफेंडेड है, ठीक है, अपराध है। स्टॉप कर सकता है और सर्च कर सकता है किसी भी व्हीकल को, किसी भी कंटेनर को और अदर कन्वीनियंस, है ना, जो दवाइयों की सप्लाई होती है वाहनों में और उसे पता है कि किसी वाहन के अंदर दवाइयां जा रही है तो उसको रोक सकता है, सर्च कर सकता है, कोई कंटेनर से खुलवा सकता है, ठीक है, which conveyance which he has reason to believe, जिसे मानता है कि क्या है, कैरी एनी ड्रग और cosmetic in respect of which an offence has been, उससे कोई अपराध जुड़ा हुआ है उस ड्रग को, ड्रग को कैरी करने से, और is being committed in order to writing the person in possession of the drug और cosmetic not to dispose of any stock that of for a specified period not exceeding 20 days, ठीक है ना। तो ये सब बातें देखो यहां पर क्या है हमारे पास, क्या है, आ, कानूनी परिभाषा है, ठीक है, कानूनी तरीके से लिखा गया है। अब समझते हैं इसको एक बार फिर से। तो यहां पर क्या हो गया, स्टॉप रोकेगा, सर्च करेगा किसी भी व्हीकल को, ठीक है, किसी कंटेनर को रोक सकता है, या किसी कन्वीनियंस, जिस कन्वीनियंस जिस साधन से वो जा रहा है, he has reason to believe, मानता है कि is being used for carrying any drug और कॉस्मेटिक, जो कि ये साधन है वो कैरी किए जा रहे हैं इन वाहनों के द्वारा, जिसको रखना या कैरी करना ऑफेंस है, ठीक है, और is being committed and order in writing, ठीक है, and order in writing the person in possession of the drug और cosmetic not to dispose of any stock that of for a specified period not exceeding 20 days, ठीक है ना, वो ड्रग को डिस्पोज नहीं करेगा 20 दिन तक के लिए, unless the alleged offence is such that the defect may be removed by the possessor of the drug और कॉस्मेटिक, जब तक कि वो डिफेक्ट हटा नहीं दिया जाता है। सीज द स्टॉक, स्टॉक को सीज कर सकता है ऐसे ड्रग का या कॉस्मेटिक का या ऐसे सब्सटेंस का या ऐसे किसी आर्टिकल का, by means of which the offence has been और इज बीइंग कमिटेड, या जिस ऐसे साधन जिसकी वजह से अपराध हो सकता है। अपराध होने का मतलब है ऐसे नहीं खून खराबा, दवाइयां रखना आपराधिक होती हैं। तो यहां पर क्या है, सिंपल ये लंबी लाइन चाहो तो छोड़ सकते हो, मेन लाइन लिख देना, काम हो जाएगा, ठीक है ना। एग्जामिन कर सकता है किसी भी रिकॉर्ड को जो उनके रजिस्टर वगैरह होते हैं, डॉक्यूमेंट को कर सकता है, और any other material object with any person, किसी भी इंसान से, और इन एनी प्लेस, किसी भी जगह पर मेंशन्ड अबव, जो ऊपर बताई गई है, और सीज कर सकता है सेम उसी चीज को if it is likely to furnish the evidence as an offence, अगर उसे लगता है कि यहां पर कोई ऐसी चीजें मौजूद हैं जो कि कैसी हैं, <coughs> लॉ को तोड़ रही हैं, आपराधिक हैं। रिक्वायर एनी पर्सन, कह सकता है किसी भी इंसान से कि प्रोड्यूस एनी रिकॉर्ड, कि वो रिकॉर्ड दिखाओ दवाइयों का, सेल का, जो भी आ, वो वहां पे काम चल रहा है, सेल का चल रहा है तो सेल को लेकर रिकॉर्ड पूछ सकता है, मैन्युफैक्चर का चल रहा है तो मैन्युफैक्चर को लेकर रिकॉर्ड का पूछ सकता है, ठीक है। और other document relating to require any person to produce any record, register और other document relating to the manufacture relating to the manufacture for sale or distribution of any drug or cosmetic in respect to which an offence has been committed, जिसके रिस्पेक्ट में उसे लगता है कि इस दवाई को लेकर के यहाँ कुछ गतिविधियां चल रही हैं आपराधिक हैं, तो उसको लेकर के उनका रिकॉर्ड पूछ सकता है। लिखने का तरीका ये होता है। बहुत लैंग्वेज टफ लगेगी क्योंकि और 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 करके आता रहता है शब्द, तो सिंपल भाषा में बातों को समझना और उसी में अपनी लैंग्वेज को लिखने की कोशिश करना, ठीक है। जब इसमें कुछ क्वेश्चन आंसर कराऊंगा मैं तो वहां पे जो आंसर्स होंगे उनको मैं सिंपल तरीके से देने की कोशिश करूंगा।
Exercise such other powers as may be necessary for carrying out the purpose of the act और रूल, और इसी एक्सरसाइज कर सकता है। इसी तरह की आपने कुछ पावर जो जरूरी है उनको कैरी आउट अपना यूज कर सकता है, जैसे कि एक्ट और रूल में क्या है कहा गया है। तो इस तरीके से ये क्या है सारे di की पावर्स होती हैं। ठीक है, आगे चलें। नेक्स्ट है ड्यूटीज ऑफ इंस्पेक्टर। अब इंस्पेक्टर की ड्यूटी तो भाई सबको ही पता है क्या होती है ना, क्या होती है। ठीक है, inspection of premises licence for sale, उसका इंस्पेक्शन करना। Inspect not less than twice an year, कम से कम साल में दो बार। और establishment licence for sale of drug, जितनी भी, आ, लाइसेंस मिले हुए हैं ड्रग को सेल करने के लिए हर एक प्रीमाइसेस, यानी कि ऐसा मान के चलो कि जो भी तुम्हारे, आ, फार्मेसी वगैरह होती है उनको कम से कम साल में दो बार ये चेक करेगा। Procure and send for test or analysis if he has reason to think that the drug are sold in contravention of provision of the act on rule. अगर उसे लगता है कि कोई जो ड्रग है, कोई ड्रग है वो कॉन्ट्रावेंशन कर रहा है, क्या कर रहा है, ड्रग जो है कॉन्ट्रावेंशन है, उल्लंघन कर रहा है एक्ट और रूल को, तो उसको प्रोक्यूर करेगा और सेंड टेस्ट के लिए भेज देगा। अब सिंपल सी बात है, मन से लिख सकते हो इसको। To maintain all records of inspection made and action taken by him, अपने सारे रिकॉर्ड मेंटेन करेगा इंस्पेक्शन की, उसने कहां कहां इंस्पेक्शन किया है, क्या क्या वहां पे एक्शन लिया है, इंक्लूडिंग क्या क्या सैंपल लिए हैं, क्या क्या सीज किया है, उनकी कॉपी जो सबमिट की, वो सारा रिकॉर्ड मेंटेन करेगा और controlling authority को सबमिट करेगा। To make inquiry, to make inquiry sale inspector as may be necessary to detect sale of drugs in contravention of the act. ठीक है, इंक्वायरी कर सकता है जो ड्रग्स उल्लंघन कर रही है एक्ट का उनके बारे में। When so authorized by state government to obtain imported packages which he has reason to suspect to contain drug whose imported is prohibited. ठीक है ना, when so authorized, ठीक है ना, by state government to obtain imported packages, जो पैकेज इंपोर्ट होकर के आ रहे हैं, ठीक है ना, which has reason to suspect, जिसके ऊपर संदिग्ध है, सस-, आ, संशय है, to contain drug whose import is prohibited. अगर उसे लगता है कि कोई जो ड्रग इंपोर्ट होकर के आ रही है वो क्या है, संदिग्ध है, तो, आ, स्टेट गवर्नमेंट उसे ऑथराइज करेगी और उस पैकेट को वो क्या करेगा, चेक करेगा और जो भी होगा उसके ऊपर अपनी रिपोर्ट दे देगा। इंस्पेक्शन ऑफ मैन्युफैक्चर्ड ड्रग, अब सब कुछ लगभग मिलते जुलते यहाँ पे आंसर आने वाले हैं। तो जो मैन्युफैक्चर्ड ड्रग है उनका इंस्पेक्शन कैसे करेगा? Inspect not less than twice a year, कम से कम साल में दो बार जहां पे मैन्युफैक्चरिंग हो रही है उनका इंस्पेक्शन करेगा। For the manufacture drug within the area allotted, जहां वो एरिया अलॉट हो रखा है उसको, जिस एरिया में उसी एरिया में करेगा, उसके बाहर नहीं करेगा। And satisfy himself that the condition of licence and provision of act and rule are observed, ठीक है ना, और अपने आप को सेटिस्फाई करता है, देखता है, चेक करता है कि हाँ सारी चीजें रूल के एक्ट के अकॉर्डिंग हो रही हैं।
In establishment licence to manufacture product specify in schedule C and C one, inspect the process of manufacture, ठीक है ना, जो प्रोसेस ऑफ मैन्युफैक्चर है उसको इंस्पेक्ट करेगा सी सी वन में जो लाइसेंस ले रखे हैं बनाने वाले ने। Means employed for standardising and testing of drugs, method and place of storage, हर एक चीज को इंस्पेक्ट करेगा। जो स्टैंडर्डाइजिंग और टेस्टिंग के तरीके हैं उनको, उनको इंस्पेक्ट करेगा। Method and place of storage उनको टेस्ट करेगा, इंस्पेक्ट करेगा। Technical qualification of staff employed देखेगा कि सारे स्टाफ हैं वो क्वालिफाइड है या नहीं है। All details of location, construction and administration of establishment likely to be affect the potency of purity of drug, हर एक उस चीज को चेक कर सकता है जो ड्रग की पोटेंसी ऑफ प्योरिटी को अफेक्ट कर सकती है। ठीक है, आगे आते हैं। To send controlling authority after each inspection a detailed report indicating condition of licence, ठीक है ना, पूरी रिपोर्ट भेजेगा controlling authority को कि लाइसेंस की कंडीशन क्या है जो लाइसेंस लिया है उसने, ठीक है। And provision of act and rule which are being observe and which are being not observe, ठीक है ना, कौन से ऑब्जर्व हो रहे हैं, फॉलो हो रहे हैं, कौन से फॉलो नहीं हो रहे हैं, उनकी पूरी रिपोर्ट controlling authority को भेज दी जाती है। To take samples of drug manufactured on premises and send them for test और एनालिसिस, सैंपल ले सकता है जो मैन्युफैक्चरिंग प्रीमाइसेस है वहां से और उसको टेस्टिंग के लिए भेज सकता है। टू इंस्टीट्यूट प्रोसिक्यूशन, ठीक है ना, to institute prosecution in respect of breaches of act and rule. Institute prosecution बहुत ही जबरदस्त लीगल लैंग्वेज है कि जो प्रोसिक्यूशन है, ठीक है ना, यानी कि जो एक्शन है उसको इंस्टीट्यूट करेगा, लागू करेगा, यानी कि अपना एक्शन लेगा किसके रेस्पेक्ट में। ब्रीच मतलब होता है ब्रेक करना, अगर कोई एक्ट और लॉ जो है वो ब्रेक हुआ है तो यहां पर थोड़ी सी आपको अपने वोकेबुलरी भी धीरे धीरे इंक्रीज करनी पड़ेगी, यानी कि है ना, तो इंस्टीट्यूट प्रोसिक्यूशन अपना एक्शन करेगा, लेगा, अगर ब्रीच मतलब कोई एक्ट और रूल ब्रेक हुआ है तो उसके खिलाफ, ठीक है। Procedure of inspector, inspector procedure कैसे करता है, मतलब कि वो काम कैसे करेगा अपना, किस तरीके से होता है, तो देखो क्या होगा। An inspector taking any sample, उसने कोई सैंपल लेगा, मस्ट पे इट्स फेयर। दुकान से अगर मान लो उसने तुमसे बीस तीस पत्ते ले लिए और उन बीस तीस पत्तों की कीमत होगी भाई कुछ, समझ रहे हो ना, वो बीस तीस पत्ते मतलब पांच सौ हजार रुपए के हैं, उसका प्राइस पे करेगा वो आपको, उसका प्राइस वो देगा, उसका रिपोर्ट बना के भेजता है ऊपर, उसका पेमेंट ऊपर से आता है उस di के ऑफिस में उस चीज के लिए। मैं require written acknowledgement for the same, और उसका रिटर्न एक्नॉलेजमेंट लेगा आपसे कि आपको पेमेंट मिला। When inspector seizes any stock, अगर वो किसी स्टॉक को सीज करता है फॉर एनी ड्रग और cosmetic, he should receive the receipt for the same in prescribed form number sixteen. पूरा पूरा स्टॉक ही अगर उसने सीज कर लिया है तो उसको पूरा क्या करेगा, सीज करके क्या करेगा, एक रिसिप्ट दे देगा उसको जिसका स्टॉक होता है, फॉर्म नंबर सिक्सटीन में आपका इतना स्टॉक लिया गया है।
बात समझ में आ रही है। He should inform the concern person, वो जो कंसर्न पर्सन है उसको इन्फॉर्म करेगा जो पर्सन ताल्लुक रखता है, ठीक है। The purpose of taking the sample, कि क्यों सैंपल लिया जा रहा है, in form number 17 and divide the sample to 4 part. Sample को 4 पार्ट में डिवाइड करता है। जैसे मान लो 4 पत्ते होंगे तो उसके 4 पत्ते ले लेगा, अलग अलग जगह पैकिंग करेगा इन his presence की मौजूदगी में। Each portion is then sealed, उन सबको सील किया जाएगा, सुटेबली मार्क और मार्क कर दिया जाएगा। The person from whom the sample is taken must also be allowed to add his mark of the seal on the packet. वो भी अपनी सील लगा देगा कि हाँ भाई मेरी दुकान का ही है, ठीक है। If sample taken from a manufacturing premises it should be divided into 3 portion. अगर मैन्युफैक्चरिंग से प्रीमाइसेस से लिया जाता है तो, तो केवल उसके 3 पार्ट किए जाते हैं। अब देखो उन 4 पार्ट या 3 पार्ट का होता क्या है। अब क्या कह रहा है, if the sample if made into small volume is likely to deteriorate, अगर छोटे वॉल्यूम में वो खराब हो सकते हैं, inspector can take 3 और मोर कंटेनर, ठीक है, तो वो 3 या उससे ज्यादा कंटेनर ले सकता है when necessary after suitably marking it. छोटे छोटे सैंपल इनसे अगर खराब हो सकते हैं तो उससे ज्यादा सैंपल वो ले सकता है। बात समझ में आ रही है। अब आगे आते हैं, सैंपल ले लिया उसने, पेमेंट वगैरह कर दिया, ठीक है। अब देखें आगे की कहानी क्या है। अब क्या कह रहा है, one portion of sample is to restore to the person, एक सैंपल तो उसी इंसान के पास रह जाएगा जिससे कलेक्ट किया है। सेकंड पार्ट, एक sample send to the government analyst, एक government analyst को भेज दिया जाता है। And third one is preserve for production before the court. अगर कोई मान लो उसमें निकलता है तो कोर्ट भी भेजना है ना भाई कि ये गड़बड़ है, कोर्ट में फिर केस वेस चलता है, ठीक है। If required and fourth is send to warrantor, कोई उसका अगर वारंटर होता है तो फोर्थ चौथा वाला सैंपल उसको भेज दिया जाता है। Inspector should send sample to government analyst by registered post, और रजिस्टर्ड पोस्ट के द्वारा भेजेगा government analyst के पास, by hand in sealed packet, और बाय हैंड, बाय हैंड भी भेज सकता है ना, रजिस्टर्ड पोस्ट या बाय हैंड। अब मान लो उसी इलाके में ही है तो कोई दिक्कत ही नहीं है। एक सील्ड पैकेट में इंक्लोज टुगेदर विद मेमोरेंडम, उसके साथ एक मेमोरेंडम लगा होता है, ज्ञापन लगा होता है फॉर्म 18 में, 18 के रूप में, in an outer cover address to the government analyst, और उसके ऊपर पूरा लिखा होता है और वो पूरा ज्ञापन government analyst के लिए होता है कि क्या क्या है इसके अंदर, मतलब सारी बातें लिखी होती हैं। इफ द कॉन्फिस्केटेड मतलब होता है जब्त, जब्त किया हुआ drug is not of standard quality, वो स्टैंडर्ड क्वालिटी का नहीं है, it should be reported to court, वो कोर्ट को रिपोर्ट किया जाता है अकॉर्डिंगली, एंड कोर्ट में order destruction of the drug under the supervision of inspector in presence of such authority that the court में प्रिस्क्राइब। ठीक है, अगर वो ड्रग क्या है उस बैच के ड्रग अकॉर्डिंग नहीं है, उस पूरी ड्रग को डिस्ट्रॉय करने का आदेश मिल जाता है। इफ कॉन्फिस्केटेड ड्रग, जो जब्त किया हुआ ड्रग है, इज ऑफ स्टैंडर्ड क्वालिटी, वो स्टैंडर्ड क्वालिटी का है, इंस्पेक्टर में रिपोर्ट कोर्ट, वो कोर्ट को रिपोर्ट करेगा अकॉर्डिंगली कि हाँ भैया सब ठीक ठाक है, एंड कोर्ट में order sale of drug by public auction, और वो उसको क्या कर देगा, सेल करने का आदेश दे देगा, ठीक है, to any party holding a requisite licence, जो लाइसेंस रखता है वो उस ड्रग को क्या कर सकता है, सेल कर सकता है।
आगे आते हैं। Any record, register और any other document seized by the inspector should be return. कोई भी रिकॉर्ड या रजिस्टर या डॉक्यूमेंट वगैरह उससे लिया है, सीज किया था, जब्त किया था, तो उसको वापस कर देगा इंसान को, सब कुछ अगर ठीक ठाक है, ठीक है। फ्रॉम वेयर दे सीज्ड और who produce the same within the period of 20 days of such seizure of procedure, ठीक है। एक तो कहानी यहां पर होगी, या फिर सीज होने के बाद 20 दिन के अंदर अंदर ये सारा डॉक्यूमेंट रजिस्टर वगैरह सबमिट करना होता है, देना होता है, करके दिखाना होता है कि हाँ देखो हमारे पास सब कुछ है। वो सब चीजें क्या होती है, वापस हो जाती हैं। When an inspector seizes any record, register or document or any other material object, he should as soon as inform the same to the judicial magistrate and take his order to the custody thereof. ठीक है ना, अगर कोई, आ, सी, आ, रिकॉर्ड या रजिस्टर को सीज किया जाता है तो तुरंत मजिस्ट्रेट को इन्फॉर्म किया जाता है। क्या किया जाता है? इन्फॉर्म किया जाता है, ठीक है, कि ये चीज कस्टडी में आ गई है। Every person for time being is charge of any premises where any drug or cosmetic is manufactured or is kept for sale or distribution on being required by the inspector is legally bound to disclose to the inspector the place where drug or cosmetic is being manufactured or kept. तो कह रहा है, देखो बात को समझो, यानी लीगल लैंग्वेज है। Every person for the time being in charge, कोई भी इंसान जो इंचार्ज है उस समय के लिए उस प्रीमाइसिस का, जहां पे ड्रग रखी हुई है या कॉस्मेटिक रखी हुई है या कॉस्मेटिक बन रही है या सेल और डिस्ट्रीब्यूशन के लिए रखी गई है, ठीक है ना, on being required by the inspector, जब इंस्पेक्टर चाहेगा, इज लीगली बाउंड, वो मजबूर है, बाध्य है, कौन, वो इंसान, कि वो डिस्क्लोज करे, दिखाए इंस्पेक्टर को वो जगह वेयर ड्रग और cosmetic is being manufactured और केप्ट, ठीक है। तो इसको अपनी भाषा में लिख सकते हो आप लोग कि इंस्पेक्टर जब चाहेगा तो वहां पर उस समय जो टाइमिंग के लिए जो इंचार्ज है इंसान, कोई भी इंसान इंचार्ज हो सकता है, उसको वो जगह दिखानी पड़ेगी, जरूरी नहीं है कि मालिक ही आए। विलफुली ऑब्स्ट्रक्टिंग द इंस्पेक्टर, अगर कोई विलफुली मतलब जानबूझकर कोई रोकेगा इंस्पेक्टर को, रिफ्यूज करेगा to provide any record और register is a punishable with jail हो सकती है 3 साल के लिए और विद फाइन और बोथ, या सजा होगी या फाइन लगेगा, दोनों लग सकता है अगर इन drug inspector को कोई रोकता है तो। बात समझ में आ रही है? तो ये थी drug inspector की पावर और ये हमारे miond Nurture की पावर जिसको बहुत बच्चे इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा लीगल लैंग्वेज है, धीमे धीमे करके पढ़ें इसको चैप्टर को और रिपीट कर लें अगर दिक्कत आती है तो, या फिर पॉइंट एक एक टॉपिक को पढ़ें, 15 मिनट 20 मिनट पढ़ा फिर छोड़ दिया, 15 मिनट 20 मिनट पढ़ा फिर छोड़ दिया, ठीक है ना। तो इस तरीके से इसको पढ़ना है, थोड़ा सा डिटेल्ड है, ठीक है। चीज़ों को सिंपल लैंग्वेज में कन्वर्ट कर लेना, कोशिश करूंगा मैं बाद में इसको सिंपल लैंग्वेज में तुम लोगों को प्रोवाइड करा सकूं, ठीक है ना। तो पढ़ते रहो और रिवाइज करते रहो, और किसी टाइप की प्रॉब्लम आती है तो मुझे फोन कर लो और पढ़ो और रिवाइज करो। ओके, ऑल द बेस्ट।